कल India और ऑस्ट्रेलिया के बीच फाइनल मुकाबला खेला गया था अंडर 19 का, जिसमें India को करारी शिकस्त का सामना करना पड़ा। उन्यासी रनों से हार का सामना करना पड़ा team India को। वहीं 19 नवंबर वाली बात फिर से कल रिपीट हो गई और एक और हार्ट ब्रेक का सामना हमें करना पड़ा।
बिल्कुल श्वेता, जिस तरीके से कल भारतीय अंडर 19 टीम को हार का सामना करना पड़ा, वही बात फिर से दोहराई गई जिस तरीके से हमने ओडीआई वर्ल्ड कप में देखा, ऑस्ट्रेलिया के सामने भारतीय टीम हारी थी, वही हाल अंडर 19 के टीम में हुआ। लेकिन सबसे बड़ी बात, आखिर भारतीय टीम के हार का कारण क्या था? भारतीय टीम को इतनी बड़ी हार क्यों झेलनी पड़ी? लगातार अच्छे मुकाबले हो रहे थे, हर एक मुकाबले में जीत मिल रही थी, फाइनल में पहुंचे और फाइनल में हार का सामना करना पड़ा।
बिल्कुल, हमेशा से यही होता है कि पूरे लीग मैचेस खेलते हैं अच्छी तरीके से, सेमीफाइनल अच्छी तरीके से खेलते हैं, लेकिन फाइनल में आके team India जो होती है वो नर्वस हो जाती है और वहां पे उन्हें समझ नहीं आता किस तरीके से शॉट सिलेक्शन करना है, किस तरीके से आपको बॉलिंग करनी है, ये सारी चीजें समझ में नहीं आती।
बिल्कुल।
लेकिन फिलहाल आपको बता दें कि Uday Saharan जो अंडर 19 टीम के कप्तान थे, उन्होंने एक बहुत बड़ा बयान दिया और बताया है कि आखिर हम ये मुकाबला कहाँ पे हारे। चलिए एक बार नजर डालते हैं Uday Saharan के बयान पर।
हमने कुछ खराब शॉट खेले और क्रीज पर अधिक समय बिताने में नाकामयाब रहे। हमने अच्छी तैयारी की थी, लेकिन हम अपनी रणनीति पर अमल नहीं कर पाए। इस टूर्नामेंट से बहुत कुछ सीखने को मिला, सहयोगी स्टाफ से और यहाँ तक कि खेल के दौरान भी बहुत कुछ सीखने को मिला। हम सीखते रहने और बेहतर बनने की कोशिश करेंगे। यह बहुत अच्छा टूर्नामेंट रहा। मुझे अपने खिलाड़ियों पर गर्व है। उन्होंने शानदार खेल दिखाया। उन्होंने शुरू से ही अपने जज्बे का शानदार नमूना पेश किया। जैसा कि आपने देखा, Uday Saharan ने तारीफ की अपने खिलाड़ियों की, जिस तरीके से उनका परफॉर्मेंस था। और स्वतः देखने लायक बात यह भी है कि फाइनल में भारतीय टीम को हार मिली, लेकिन परफॉर्मेंस जो है बहुत अच्छा था। हर एक खिलाड़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा था। हमने देखा कि जिस तरीके से कप्तान Uday Saharan का परफॉर्मेंस था बहुत अच्छा था। पूरे टूर्नामेंट में एक सेंचुरी, तीन हाफ सेंचुरी के बदौलत तीन सौ संतानवे रन बनाए और हाईएस्ट स्कोरर बने पूरे टूर्नामेंट में। बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया और इतिहास भी सहारन ने रच दिया। बतौर कप्तान पहले ऐसे खिलाड़ी बने जिनके बल्ले से हाईएस्ट स्कोर आया पूरा अंडर 19 world cup में।
अंडर 19
तो बहुत अच्छा परफॉर्मेंस रहा, लेकिन वही बात है कि at the end of the day आपके हाथ से ट्रॉफी चली गई।
बिल्कुल, पूरे लीग मैचेस में बहुत अच्छा परफॉर्म किया था team India ने। इवन musheer khan की बात करें तो उनके नाम भी बहुत अच्छे रन्स हैं।
बिल्कुल
अगर sachin dhas की बात करें तो सेमीफाइनल में बहुत क्रूशियल नॉक खेला था। Uday Saharan ने भी सेमीफाइनल में बहुत क्रूशियल नॉक खेला था।
बिल्कुल
लेकिन वही चीज होती है कि आप सारे मुकाबले में अच्छा परफॉर्म करते हैं, लेकिन फाइनल में आके कोई भी बैट्समैन रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने को तैयार नहीं होता है, कोई भी बैट्समैन स्टेप आउट कर स्टेप आउट करने के लिए तैयार नहीं होता। हाँ भाई, हम रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं, हम खिलाते हैं। क्योंकि हमने देखा था कि आदर्श सिंह ने सैंतालीस रन बनाए थे, वो बहुत स्लो खेलते, स्टार्टिंग बहुत स्लो, ऐसा लग रहा था कि वो ओडीआई नहीं बल्कि टेस्ट मुकाबला खेल रहे हो।
बिल्कुल।
लेकिन वहां पे हमें समझ आया कि ऑस्ट्रेलिया की इतनी जबरदस्त फील्डिंग होती, इतनी जबरदस्त बॉलिंग होती, जो बॉलर आ रहा था वही विकेट लेकर जा रहा था, जो बॉलर आ रहा था वही विकेट चटका कर जाता team India का। बहुत परेशान किया था पावर प्ले में उनके, मतलब 30 रन भी पावर प्ले में भारतीय टीम के नहीं बन पाए थे, इतनी ज्यादा खराब परफॉर्मेंस थी। लास्ट में जब मुरुगन अभिषेक आए तो वहां पे थोड़ा सा लगा कि वो मतलब जब तक वो खेले तब तक लगता कि कुछ भी हो सकता है। उन्होंने भी अच्छी पारी खेली थी, ओडीआई वाली प्रॉपर पारी खेली थी, छक्के चौके अच्छी तरीके से लगा रहे थे, लेकिन at the end of the day हार का ही सामना करना पड़ा team India को।
बिल्कुल श्वेता, जिस तरीके से हमने देखा था सेमीफाइनल का मुकाबला बहुत रोमांचक था, भारतीय टीम के ओर से बहुत अच्छा परफॉर्मेंस था। Under 19 के कप्तान Uday Saharan भी अपने सेंचुरी से चूके थे, बहुत अच्छा रन बनाए थे, सेंचुरी के बेहद करीब थे। वहीं सचिन भी सेंचुरी के करीब थे, सेंचुरी नहीं बना पाए, लेकिन दोनों का ही परफॉर्मेंस अच्छा था। ऐसा लग रहा था कि ये जो टीम है वर्ल्ड कप की जीत जाएगी, बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करेगी और सब भारतीय फैंस यही चाह रहे थे कि जो दो हज़ार तेईस वर्ल्ड कप में हुआ, भारतीय टीम को जिस तरीके से ऑस्ट्रेलिया ने हराया वो बदला Under 19 की टीम लेगी। लेकिन जो कोलैप्स हमने बल्लेबाजी में देखा कि ओपनर्स कुछ खास नहीं कर पा रहे हैं, मिडिल ऑर्डर कोलैप्स हो गया, लोअर ऑर्डर पर पूरी टीम डिपेंडेंट हो गई और बैक टू बैक विकेट गिरा, 50 ओवर का मैच नहीं चल पाया, ऑल आउट हो गई पूरी टीम। और सबसे बड़ी बात, हर बार भारतीय टीम में यही देखा गया है कि फाइनल मुकाबले में हम बल्लेबाज जो है कुछ खास नहीं कर पा रहे हैं। Under 19 की टीम में मतलब हाफ सेंचुरी के मोहताज हो गए थे, कोई भी बल्लेबाज जो है बहुत अच्छा स्कोर नहीं बना पा रहा था। मेरे हिसाब से बहुत बड़ा लक्ष्य नहीं था Under 19 India की टीम के लिए। आसान है, 50 ओवर में अगर आराम से भी हर एक खिलाड़ी 40-50 रन का सहयोग करता तो बहुत आसानी से बन जाता, लेकिन जिस तरीके से हमने देखा हर एक बल्लेबाज नाकामयाब रहा, बहुत जल्दी विकेट गंवा दी और जो बल्लेबाज, जैसा आप स्वतः आपने आदर्श का नाम लिया, वो अच्छा खेल रहे थे लेकिन कुछ ज़्यादा ही डिफेंसिव हो गए, कुछ ज़्यादा ही रुक के खेलने लगे, टेस्ट cricket की तरह वो बल्लेबाजी कर रहे थे। कहीं ना कहीं ये भी एक कारण था कि उन्होंने अच्छा स्कोर तो किया लेकिन कुछ ज़्यादा ही टाइम ले लिया और उसका फ़ायदा ऑस्ट्रेलिया के गेंदबाजों ने उठाया। उनकी डिफेंसिव शॉट मतलब डिफेंसिव तरीके से बल्लेबाजी के कारण वो अपना विकेट खो गए और रन तो ठीक ठाक बनाए, लेकिन एक खिलाड़ी के बदौलत इतना आसान नहीं है भारतीय टीम को वर्ल्ड कप जीतना। बाकी इस पूरे मामले में आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में बताइए और जाते जाते toofan sports को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करिए।